नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. आइए एक नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर।
रोजगार मेले में 300 जवानों को सशस्त्र बलों में दी गई नियुक्ति। केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने दी शुभकामनाएं। इंदौर स्थित बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के केंद्र पर सोमवार 28 अगस्त को रोजगार मेले का आयोजन किया गया। इस दौरान रोजगार मेले में 300 जवानों को सशस्त्र बल में अलग अलग पदों पर नियुक्ति दी गई। इसके लिए नियुक्ति पत्र भारत सरकार के श्रम एवं रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव के द्वारा दिया गया। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र सिंह ने सभी जवानों को शुभकामनाएं देते हुए उनके उज्जवल भविष्य की कामना की। सोमवार 28 अगस्त को सीएसडब्ल्यूटी बीएसएफ कैंपस इंदौर में आठवां रोजगार दिवस मनाया गया, जहां केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव इस कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए थे। इस तरह का रोजगार मेला देश भर में 44 स्थानों पर आयोजित किया गया, जिसकी शुरुआत प्रधानमंत्री द्वारा रोजगार मेला पर डिजिटल स्विचिंग के साथ की गई। इस रोजगार मेले में सीएपीएफ के लगभग दो सौ उनचास अभ्यर्थियों को नियुक्ति प्रस्ताव पत्र वितरित किया गया। इस अवसर पर मध्य प्रदेश सरकार में मंत्री उषा ठाकुर, कुंवर विजय शाह, तुलसीराम सिलावट, सांसद शंकर लालवानी आदि उपस्थित रहे। देश की आंतरिक सीमाओं की रक्षा के लिए इंदौर में सोमवार 28 अगस्त 300 जवानों को नियुक्ति पत्र सौंपे गए। एयरपोर्ट रोड स्थित सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ कैंपस में आयोजित रोजगार मेले में सभी जवानों को नियुक्ति पत्र दिए गए। जवानों ने देश के लिए अपनी जान न्यौछावर करने की ली शपथ। इस कार्यक्रम में बीएसएफ, सीआरपीएफ, आईटीबीपी और सीआईएसएफ में हाल ही में कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर के पद पर चयनित हुए 300 से ज्यादा जवानों को नियुक्ति पत्र सौंपे गए। अब ये सभी ट्रेनिंग पर भेजे जाएंगे और ट्रेनिंग पूरी होने के बाद देश की रक्षा में अलग-अलग जगहों पर तैनात किया जाएगा। इससे पहले भी बीएसएफ में रोजगार मेले में सैकड़ों अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपे जा चुके हैं। कार्यक्रम में इंदौर बीएसएफ सीएसडब्ल्यूटी के आईजी के के गुलिया सहित अन्य अधिकारी शामिल हुए। नियुक्ति पत्र मिलने पर सभी जवानों ने देश के लिए अपने प्राणों की आहुति देने की शपथ ली। इस मौके पर बड़ी संख्या में अधिकारी और जवान शामिल हुए।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।